Hello viewers, welcome back to my YouTube channel english-Zinglish. आज का हमारा Story का टॉपिक है two cats and one Monkey, यानी दो बिल्लियाँ और एक बंदर के बारे में ये Story है। बहुत ही सिंपल Story है। इस Story की मदद से आप english को बहुत अच्छे से लिखना, समझना और पढ़ना भी सीखेंगे। साथ ही साथ आपको डिफ़िकल्ट, अ, वर्ड मीनिंग का यहाँ पे आपको दिखाएंगे कि कैसे सेंटेंस का मीनिंग यहाँ पे निकलता है। तो देखिए, पहला सेंटेंस है once upon a time there were two cats. Once upon का मतलब होता है एक समय की बात है। वंस अपॉन अ टाइम एक समय की बात है। देयर वर टू कैट्स, दो दोस्त, दो बिल्लियाँ थी। ठीक है, एक समय की बात है, दो बिल्लियाँ थी। दे वर गुड फ्रेंड्स, वे दोनों बहुत अच्छे दोस्त थे। ठीक है, दे वर गुड फ्रेंड्स, वे दोनों बहुत अच्छे दोस्त थे। They got a piece of bread, उन्हें मिला। गॉट का मतलब होता है मिलना, मिला। ठीक है, ये गॉट वर्ब टू है, गेट का वर्ब टू है गॉट। गेट का मतलब मिलना होता है, गोट का मतलब मिला। उसे क्या मिला? अ पीस ऑफ ब्रेड, एक रोटी का टुकड़ा मिला। ठीक है, वाइल शेयरिंग, रोटी का टुकड़ा जो है शेयरिंग करने के दौरान, यानी आपस में बांटने के दौरान, they made big and small pieces. तो वो लोग क्या करते थे, रोटी को बांटने के, आ, क्रम में, आ, बड़े पीस और छोटे पीस कर देते थे, वो लोग बना देते थे। इसके बाद क्या हुआ, so they began to fight for the bigger piece. इसलिए, सो का मतलब होता है इसलिए, दे वे लोग बिगेन शुरू कर देते थे। क्या शुरू कर देते थे? टू फाइट, यानी लड़ाई शुरू कर देते थे, फॉर द बिगर पीस के लिए। ठीक है, जो बड़ा पीस होता था उसके लिए वो दोनों बिल्ली आपस में लड़ाई शुरू कर देते थे कि बड़ा पीस मुझे चाहिए, उनका कहना था कि बड़ा पीस मुझे चाहिए। तो इसकी वजह से वो दोनों आपस में बड़े पीस के लिए लड़ाई कर बैठते थे। इसके बाद क्या हुआ, एट द सेम टाइम, ठीक है, उसी समय की, उसी समय at the same time a monkey saw them fighting. एक बंदर जो था उसको देखा लड़ते हुए। ठीक है, देम का मतलब होता है उनको देखा, फाइटिंग, फाइटिंग का मतलब लड़ना होता है, उनको लड़ते हुए देखा। द Monkey सैड, Monkey ने कहा, I will share it equally, मैं इसे बराबर एक समान में बांट दूंगा। I will share it equally. He beat the bigger piece to make it equal. Again it beat the other bigger piece to make it equal. फिर दोबारा बड़ा पीस या फिर बराबर पीस बनाने के चक्कर में वो बीट जो होता था, मतलब रो-, रोटी का छोटा टुकड़ा जो होता था वो बड़ा हो जाता था या फिर बच जाता था। वो जो बच जाता था, bit by bit the whole bread and went away happily. बराबर करने के चक्कर में वो थोड़ा सा जो टुकड़ा बच जाता था वो बंदर खा जाता था। ऐसे ऐसे करके उनका पूरा ब्रेड वो खा गया और वेंट हैप्पीली, और खुशी खुशी वो चले गया। इसके बाद क्या हुआ, the poor can lost the bread. जो गरीब, आ, बिल्ली थे उसने अपना ब्रेड, उसने अपना रोटी खो दिया। तो उसमें हमें मोरल क्या मिलती है, सीख क्या मिलती है? सीख यही मिलती है कि we must learn to share what we have. हमने जो भी सीखा, हमें जो भी मिला, उसी में हमको सीखना चाहिए या फिर संतुष्ट करना चाहिए।